नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका tc Tailor चैनल में। दोस्तों इस वीडियो में हम आपको बताएंगे, जैसे कि बहुत से लोग सिलाई का काम सीखते हैं, तो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे सिलाई का काम सीखने का सही तरीका क्या है इस समय, क्योंकि पहले का दौर और था, अब बहुत ज़्यादा रेडीमेड चलने लगा है, तो अब जो है हर चीज़ चेंज हो चुकी है। तो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप सिलाई का काम किस तरीके से सीखें, अगर आप सीखना चाहते हैं तो। तो वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब कर बेल आइकन पे क्लिक कर लें। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए, अगर आप सिविल का ही सिर्फ काम सीखना चाहते हैं, मतलब आपको जो है रेडीमेड से और एक्सपोर्ट से कोई मतलब नहीं है, सिर्फ आपको सिविल का सीखना है, तो उसके ऊपर हम चर्चा करेंगे और बुटीक पे चर्चा करेंगे, जैसे कि लेडीज बुटीक जो होती है उस पर। तो दो चीज़ों पे हम चर्चा करेंगे। तो देखिए, अगर आपको एक सिलाई का काम सीखना है तो देखिए सबसे पहले जेंट्स काम की कर लेते हैं, उसके बाद लेडीज़ काम की करेंगे। तो देखिए जेंट्स काम मान लीजिए आपको इस समय सीखना है, तो सबसे पहले आपको ये डिसाइड करना होगा कि हमको करना क्या है, मतलब हमको दुकान खोलनी है या फिर कारीगरी करनी है या फिर कहीं बाहर हमको सिविल का काम करना है, तो ये आपको डिसाइड कर लेना है। उसके बाद दोस्तों अब आपको काम जो है वो सीखना है जहाँ अच्छा काम होता हो और जहाँ पूरा काम होता है, क्योंकि बहुत से जो अब टेलर होते हैं, बहुत से लोग कोट पैंट का काम नहीं करते हैं, वो सिर्फ पैंट शर्ट और लेडीज़ का ही काम करते हैं। लेकिन अब इस समय जबकि रेडीमेड बहुत ज़्यादा चलने लगा है, तो आने वाले समय में कोट पैंट का काम भी काफ़ी चलता है और जो है पैंट शर्ट का काम थोड़ा सा डाउन रहता है। अब क्योंकि रेडीमेड चलने लगा है तो उसकी वजह से बहुत ज़्यादा असर पड़ा है। तो ऐसे में आपको पूरा काम सीखना चाहिए, जहाँ पूरा काम सिखाया जाता हो दुकान पे, वहीं दुकान पे आपको काम सीखना है, क्योंकि वो आपको अच्छी पैंट शर्ट कटिंग वगैरह बताएंगे, जिससे जो है अगर कहीं भी आप दुकान खोलेंगे तो उससे क्या होगा कि काम जो है आप बढ़िया करके देंगे तो आपके पास ग्राहक अच्छे आएंगे, जब आपके पास नॉलेज अच्छी होगी। और जब नॉलेज ही नहीं अच्छी होगी, आपने ऐसे ही कहीं इधर उधर काम सीख लिया और नॉलेज नहीं अच्छी है और आपको कोट पैंट का भी काम नहीं आता, सिर्फ पैंट शर्ट बना पाते हैं और वो भी अच्छी नहीं, और आपने दुकान खोल ली, तो जो है आपकी दुकान उतनी अच्छी नहीं चलेगी। तो इसलिए जब भी काम सीखें तो इस चीज़ का ध्यान रखें कि जो है आप बेहतर दुकान पे ही काम सीखें और पैंट शर्ट कोट पैंट सबका काम सीखें एक ही बार में। इससे क्या होगा कि आपका जो है कोट पैंट का भी काम बहुत ही अच्छा चलेगा और पैंट शर्ट का भी काम अच्छा चलेगा, क्योंकि आपने अच्छी दुकान पे काम सीखा है। तो इस चीज़ का ध्यान रखना है। तो इसी तरीके से आपको काम को सीखना है अगर आप एक दुकान खोलने जा रहे हैं तो आगे चल के। अब बात कर लेते हैं, क्या सिर्फ आपको ऑनलाइन ही काम सीखना है या फिर ऑफलाइन भी।
देखिए, ऑनलाइन काम का क्या होता है आप देख सकते हैं और आपको समझ में आ जाएगा इस तरीके से कपड़े काटे जाते हैं। लेकिन जब तक आप उसको काट के कपड़े आपके जो कटे हुए ग्राहक नहीं पहनेगा, ग्राहक जो है पहनेगा और उसको फिटिंग अच्छी लगेगी, तभी आप समझ लीजिए आप परफेक्ट हुए हैं उस काम में। और वरना अगर आप सिर्फ ऑनलाइन देख के ही आपने सीखा है पूरा काम और जो है उसके बाद आपने दुकान खोली है, लेकिन आपको अनुभव तो है नहीं इतना। ऑनलाइन देखिए बहुत तरीके के, हर तरीके की सबकी अलग-अलग कटिंग होती है, अलग-अलग तरीके से लोग करते हैं। तो ऐसे में जो है आपके लिए कौन सी परफेक्ट रहेगी, इसके लिए जो है आपको दुकान पे ही ज़रूर सीखना चाहिए। ऑनलाइन आप देख सकते हैं, जल्दी सीख जाएंगे, ऑनलाइन देखेंगे और ऑफलाइन में सीखेंगे तो जल्दी सीख जाएंगे। कोट पैंट है और पैंट शर्ट है, इसका काम बहुत ही जल्दी आप सीख जाएंगे और अच्छी दुकान पे। लेकिन जो है आपको काम जो है ऑफलाइन ज़रूर सीखना चाहिए, इसका ध्यान रखना है। और जब आप काम अच्छा सीखे होंगे, कटिंग अच्छी करते होंगे, फिटिंग अच्छी आती होगी और हर चीज़ बनाते होंगे, तो एक बार जो कोई व्यक्ति कपड़े सिलवाएगा उसके बाद जो है वो दोबारा से फिर आपसे ही सिलवाएगा, क्योंकि आपने कपड़े उसके अच्छे सिल के देंगे। इस चीज़ का ध्यान रखना है। तो इस तरीके से आपको काम को सीखना है। अब बात कर लेते हैं लेडीज़ बुटीक की। बहुत से लोग क्या काम करते हैं कि जैसे कि ट्रेनिंग सेंटर होते हैं, सिलाई सेंटर, तो वहाँ पर सिर्फ काम सीख लेते हैं और जो है करने लगते हैं। अगर आपको घर में काम करना है, सिर्फ मान लीजिए किसी के कपड़े आ गए इधर उधर से, मोहल्ले के या फिर कहीं के इधर उधर से आ गए, और घर में आपको बस काम करना है, मतलब उनको पता है ग्राहक को कि हाँ यहाँ इन इस इनके घर में कपड़े सिले जाते हैं, तो जो है वो आके सिलवा लेते हैं सस्ते में। तो उस तरीके से अगर आपको सीखना है तो आप जो है ऑनलाइन भी सीख सकते हैं और ऑनलाइन सीखें और साथ में ट्रेनिंग सेंटर पे भी जाके आप सीख सकते हैं। लेकिन अगर आपको बुटीक का काम सीखना है पूरी तरीके से, आपको बुटीक खोलना है, तो आपको कुछ दिन जो है बुटीक पे भी काम करना होगा। जब आप बुटीक पे काम करेंगे, क्योंकि वहाँ अलग-अलग तरीके की नापें आएंगी, अलग-अलग डिज़ाइनें होंगी, अलग-अलग तरीके के कपड़े सिले जाएंगे हर तरीके के। तो आपके सामने कटिंग होगी, आप देखेंगे और सिले जाएंगे। जब आप सिलेंगे तो उससे जो है बहुत ज़्यादा आपकी नॉलेज अच्छी होगी। उससे ये भी पता चल जाएगा बुटीक चलाने का सही तरीका क्या होता है, क्या-क्या चीज़ें आपको चाहिए होती हैं। तो अगर आप बुटीक एक खोल रहे हैं तो आपको बुटीक पे काम करना ज़रूर पड़ेगा थोड़े दिन, भले ही पाँच छः महीने आप करें, लेकिन इतने दिन करेंगे, कारीगरी करेंगे तो धीरे-धीरे सीख जाएंगे। इस चीज़ का ध्यान रखना है। सिर्फ बहुत से लोग क्या काम करते हैं कि ट्रेनिंग सेंटर पे काम सीखा और जो है थोड़ा बहुत ऑनलाइन में समझ लिया और उसके बाद बुटीक खोल लेते हैं, तो उस उतनी अच्छी फिटिंग नहीं आ पाएगी और बहुत तरीके के कपड़े आते हैं तो जो है उसमें प्रॉब्लम होती है। तो ऐसे में अगर आपको अच्छी बुटीक चलाना है प्रोफेशनल, ताकि आपकी बुटीक बहुत ही बढ़िया चले, तो आपको जो है एक अच्छी बुटीक पे थोड़े दिन काम सीखना होगा और करना होगा। करेंगे तो धीरे-धीरे सीख भी जाएंगे। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब कर बेल आइकन ऑल पे जरूर क्लिक कर लें। मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।